ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। राधे कृष्णा भक्तों, मार्गशीर्ष मास की कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है। राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप पर और आपके संपूर्ण परिवार पर हमेशा बने रहे। आज हम मार्गशीर्ष मास महात्म्य के दसवें अध्याय का श्रवण करेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको हमारे चैनल पर सुनाए जा रहे मार्गशीर्ष मास महात्म्य के अध्याय पसंद आ रहे होंगे। अगर आपने पहले के अध्याय नहीं सुने हैं तो चैनल पर अपलोडेड हैं, कृपया सुन लीजिएगा। कोशिश कीजिए कि आप प्रतिदिन सुबह मार्गशीर्ष मास महात्म्य की कथा जरूर सुने। इससे आपका पूरा दिन सकारात्मक भी रहेगा और आपको आपके कार्यों में सफलता भी मिलेगी। और महात्म्य कथा को सुनने मात्र से ही आपकी बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। तो अगर आप लोग अभी तक की कथा नहीं सुन पाए हैं तो आज से ही सुनना प्रारंभ कीजिएगा। और अगर आपको हमारे द्वारा सुनाए जा रहे महात्म्य पसंद आ रहे हों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे जब भी हम कोई नई वीडियो डालें तो आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आइए अब श्रवण करते हैं दसवें अध्याय का। भगवान नारायण देवऋषि नारद से कहते हैं, संपूर्ण गोलोक का दर्शन करके उन तीनों देवताओं के मन में बड़ा हर्ष हुआ। वे फिर श्री राधा के प्रधान द्वार पर आए। उस द्वार का निर्माण उत्तम रत्नों और मणियों से हुआ था। वहां पर दो वेदिकाएं थी, हल्दी के रंग की उत्तम मणि से, जिसमें हीरे का भी सम्मिश्रण था, बनाए गए श्रेष्ठ रतन मणि निर्मित किवाड़ उस द्वार की शोभा बढ़ाते थे। देवताओं ने देखा कि उस द्वार पर रक्षा के लिए परम उत्तम वीर भानु की नियुक्ति हुई है। वे रत्नों के बने हुए सिंहासन पर बैठे हैं, पीताम्बर पहने हैं तथा रत्नमय आभूषणों से विभूषित हैं। उनके मस्तक पर रतनमय मुकुट उद्भासित हो रहा है। तरह तरह के चित्रों से अलंकृत उस अद्भुत एवं विचित्र द्वार की रक्षा करते हुए द्वारपाल वीर भानु के पास जा देवताओं ने प्रसन्नता पूर्वक अपना सारा अभिप्राय निवेदन किया। तब द्वारपाल ने निशंक होकर उन देवेश्वरों से कहा, हे देवगण, मैं इस समय आज्ञा लिए बिना आप लोगों को भीतर नहीं जाने दूंगा। मुने, ऐसा कहकर द्वारपाल ने श्री कृष्ण के स्थान पर सेवकों को भेजा और उनकी आज्ञा पाकर देवताओं को अंदर जाने की अनुमति दी।
उससे पूछकर वे तीनों देवता दूसरे उत्तम द्वार पर गए, जो पहले से अधिक विचित्र, सुंदर और मनोहर था। नारद उस द्वार पर नियुक्त हुए चंद्रभानु नामक द्वार पर दिखाई दिए, जिनकी अवस्था किशोर थी। शरीर की कांति सुंदर एवं श्याम थी। वे सोने का बेंत हाथ में लिए रतनमय आभूषणों से विभूषित होकर रतनमय सिंहासन पर विराजमान थे। पाँच लाख गोपों का समूह उनकी शोभा बढ़ा रहा था। उनसे पूछकर देवता तीसरे उत्तम द्वार पर गए, जो दूसरे से भी अधिक सुंदर, विचित्र तथा मणियों के तेज से प्रकाशित था। हे नारद, वहाँ द्वार की रक्षा में नियुक्त सूर्य भानु नामक द्वारपाल दिखाई दिए, जो दो भुजाओं से युक्त मुरलीधारी, किशोर, श्याम एवं सुंदर थे। उनके दोनों गालों पर दो मणिमय कुंडल झलमला रहे थे। रतन कुंडलधारी सूर्य भानु श्री राधा और श्री कृष्ण के परम प्रिय एवं श्रेष्ठ सेवक थे। वे सम्राट की भांति नौ लाख गोपों से घिरे रहते थे। फिर उनसे पूछकर देवता लोग चौथे द्वार पर गए, जो उन सभी द्वारों से विलक्षण, रमणीय तथा मणियों की दिव्य दीप्ति से बहुत ही सुसज्जित दिखाई दे रहा था। अद्भुत एवं विचित्र रतन समूह से जटिल होने के कारण उस द्वार की सुंदरता, मनोहरता और बढ़ गई थी। उसकी रक्षा के लिए व्रजराज वसुभानु नियुक्त थे। देवता लोग उनसे मिले। वे किशोर अवस्था के सुंदर एवं श्रेष्ठ पुरुष थे। हाथ में मणिमय दंड लिए हुए थे। रमणीय आभूषणों से विभूषित होकर रतन सिंहासन पर बैठे थे। पके बीम्ब फल के समान लाल होंठ और मंद मंद मुस्कान से वे अत्यंत मनोहर दिखाई देते थे। देवता लोग उनसे पूछकर पांचवें द्वार पर गए। वह हीरे की दीवारों पर अंकित विचित्र चित्रों से अत्यंत प्रकाशमय दिखाई देता था। वहाँ देवभानु नामक द्वारपाल मिले, जो रतनमय आभूषण धारण करके मनोहर सिंहासन पर आसीन थे। इस प्रकार एक एक करके दस द्वार तक वे सभी देवतागण गए। फिर ग्यारहवें द्वार पर जब वे देवतागण गए तो वह ग्यारहवां द्वार अत्यंत विचित्र और अद्भुत था। वह सुंदर चित्र अंकित थे और उस द्वार के द्वारपाल थे व्रजराज श्रीदामा, जिन्हें राधिका जी अपने पुत्र के समान मानती थी। वे पीताम्बर से विभूषित थे, बहुमूल्य रत्नों द्वारा रचित रम्य सिंहासन पर आसीन थे और अमूल्य रत्नाभरण उनकी शोभा बढ़ाते थे।
उनका रूप बड़ा ही मनोहर था। वे अपने कपोलों के योग्य कानों में उत्तम रतनमय कुंडल धारण करके प्रकाशित हो रहे थे। श्रेष्ठ रत्नों द्वारा रचित विचित्र मुकुट उनके मस्तक की शोभा बढ़ा रहा था। प्रफुल्ल मालती पुष्प की मालाओं से उनके सारे अंग विभूषित थे। करोड़ों गोपों से घिरे होने के कारण राजा धीराज से भी अधिक उनकी शोभा होती थी। फिर उनकी अनुमति ले देवता लोग प्रसन्नता पूर्वक बारहवें द्वार पर गए, जहां बहुमूल्य रत्नों की बनी हुई बहुत सी वेदिकाएं प्रकाशित हो रही थी। वह विचित्र द्वार सबके लिए दुर्लभ, अदृश्य और अश्रुत था। उन्होंने कभी उस द्वार के बारे में सुना तक नहीं था। फिर देवताओं ने देखा, बारहवें द्वार की रक्षा में सुंदरी गोपांगनाएं नियुक्त हुई हैं। वे सब की सब रूप यौवन से संपन्न, रत्नाभरणों से विभूषित, पीताम्बर धारिणी तथा बंधे हुए केश कलाप के भार से सुशोभित थीं। उनके सारे अंग सुस्निग्ध मालती की मालाओं से अलंकृत थे। रत्नों के बने हुए कंगन, बाजूबंद तथा नुपुर उन उन अंगों की शोभा बढ़ाते थे। वे चंदन, अगुरु, कस्तूरी और कुमकुम के द्रव से अपना श्रृंगार किए हुए थे। वहां सौ कोटि गोपिकाओं में एक श्रेष्ठ गोपी थी, जो कि श्री हरि को भी परम प्रिय थी। उन करोड़ों गोपिकाओं को देखकर देवताओं को बड़ा विस्मय हुआ। मुने उन सब गोपियों से अनुमति लेकर वे देवता प्रसन्नता पूर्वक दूसरे द्वार पर गए। इस तरह क्रमशः तीन द्वारों पर उन्होंने देखा, श्रेष्ठ और अत्यंत मनोहर गोपांगनाएं उनकी रक्षा कर रही हैं। वे सुंदरियों में भी सुंदरी, रमणीय, धन्या, मान्य और शोभाशालिनी हैं। सब के सब सौभाग्य में बड़ी चढ़ी तथा श्री राधिका की प्रिया हैं। इस प्रकार वे तीनों द्वार स्वपन कालिक अनुभव के समान अद्भुत, अश्रुत, अदृश्यपूर्व, अति रमणीय और विद्वानों के द्वारा भी अवर्णनीय थे। उन सबको देखकर और उन उन गोपांगनाओं से बातचीत करके आश्चर्यचकित हुए वे तीनों देवेश्वर सोलहवें मनोहर द्वार पर गए, जो श्री राधिका के अंतःपुर का द्वार था। वह सब द्वारों में प्रधान तथा केवल गोपांगनाओं द्वारा ही रक्षणीय था। श्री राधिका के जो तैतीस समवयस्क सखियां थी, वे ही इस द्वार का संरक्षण करती थी, अर्थात रक्षा किया करती थी। द्वार पर खड़े हुए निमेष रहित देवताओं ने उन सबको देखा। वह द्वार श्रेष्ठ मणि रत्नों की वेदिकाओं से सुशोभित था।
इंद्र नीलमणि के बहुत से खंबे उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। उनके बीच बीच में सिंदूरी रंग की लाल मणियाँ जड़ी थी। उस द्वार को पारिजात पुष्पों की मालाओं से सजाया गया था। उन्हें छूकर बहने वाली हवा वहाँ सर्वत्र सुगंध फैला रही थी। राधिका के उस परम आश्चर्यमय अंतःपुर के द्वार का अवलोकन करके, अर्थात उस द्वार को देखकर देवताओं के मन में श्री कृष्ण चरणारविंदों के दर्शन की उत्कंठा जाग उठी। उन्होंने उन सखियों से पूछकर शीघ्र ही द्वार के भीतर प्रवेश किया। प्रवेश करते ही उनके शरीर में रोमांच हो आया। भक्ति के उद्रेक से उनकी आँखें भर आई थी। उनके मुख और कंधे कुछ कुछ झुक गए थे। अब देवताओं ने श्री राधिका के उस श्रेष्ठ अंतःपुर को अत्यंत निकट से देखा, एकदम पास से देखा। हे नारद, करोड़ों रतनमय कलश तथा रतन निर्मित पात्र वहाँ सजा कर रखे गए थे, जो बहुमूल्य होने के साथ ही बहुत सुंदर थे। उनसे उस द्वार की बड़ी शोभा हो रही थी। अनेक प्रकार के वाद्यों की मधुर ध्वनि वहाँ गूंज रही थी। वीणा आदि के स्वर यंत्रों के साथ गोपियों का सुमधुर गीत सुनाई पड़ता था। ऐसे अंतःपुर को देखकर वे देवता विस्मय से विमुग्ध हो उठे। उन्होंने वहाँ मधुर गीत सुना और उत्तम नृत्य भी देखा। वे सब देवता वहाँ स्थिर भाव से खड़े हो गए। उन सब का मन ध्यान में एक तान हो रहा था। उन देवेश्वरों को वह रमणीय रतन सिंहासन दिखाई दिया, जो सौ धनुष के बराबर विस्तृत था। वह सब ओर से मंडलाकार दिखाई देता था। श्रेष्ठ रत्नों के बने हुए छोटे छोटे कलश समूह उसमें जुड़े हुए थे। करोड़ों सूर्यों के समान वह प्रकाशमान था। उस तेज स्वरूप को देखकर वे देवता ध्यान मगन हो गए तथा भक्ति भाव से मस्तक एवं कंधे झुकाकर बड़ी श्रद्धा के साथ उनको प्रणाम करने लगे। उस समय परमानंद की प्राप्ति से उनके नेत्रों में आँसू भर आए थे और सारे अंग पुलकित हो गए थे। वे ऐसे जान पड़ते थे मानो उनकी सारी इच्छाएँ अभीष्ट मनोरथ पूर्ण हो गए हों। उन तेज स्वरूप परमेश्वर को नमस्कार करके वे तीनों देवेश्वर उठकर खड़े हो गए और उन्हीं का ध्यान करते हुए उस तेज के सामने गए। ध्यान करते करते जगत सृष्टा ब्रह्मा के दोनों हाथ जुड़ गए। नारद, उन्होंने शिव को दाहिने और धर्म को बाएँ कर लिया तथा वे भक्ति के उद्रेक से मन को ध्यान मगन करके उन परात्पर गुणातीत परमात्मा जगदीश्वर श्री कृष्ण की स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी बोले, जो वर, वरेण्य, वरद, वरदायकों के कारण तथा संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति के हेतु हैं, उन तेज स्वरूप परमात्मा को मैं नमस्कार करता हूँ। जो मंगलकारी, मंगल के योग्य, मंगल रूप, मंगलदायक तथा समस्त मंगलों के आधार हैं, उन तेजोमय परमात्मा को मैं प्रणाम करता हूँ। प्रभु, आप निराकार होकर भी दिव्य आकार धारण करते हैं, इंद्रियातीत होकर भी इंद्रिय युक्त होते हैं। आप सबके साक्षी हैं, परंतु आपका साक्षी कोई नहीं है। आप तेजोमय परमेश्वर को मेरा नमस्कार है। आपके पैर नहीं हैं तो भी आप चलने की योग्यता रखते हैं। नेत्रहीन होकर भी सबको देखते हैं। हाथ और मुख से रहित होकर भी भोजन करते हैं। आप तेजोमय परमात्मा को मेरा नमस्कार है। वेद में जिस वस्तु का निरूपण है, विद्वान पुरुष उसी का वर्णन कर सकते हैं। जिसका वेद में भी निरूपण नहीं हो सकता है, आपके उस तेजोमय स्वरूप को मैं नमस्कार करता हूँ। हे परमेश्वर, आपका जो परम सुंदर और कमनीय किशोर रूप है, जो मंत्रोक्त ध्यान के अनुरूप है, आप उसी का हमें दर्शन कराइए, जिसकी अंग कांति नूतन जलधर के समान श्याम है, जो पीताम्बरधारी तथा परम सुंदर है, जिसकी दो भुजाएं, हाथ में मुरली और मुख पर मंद मंद मुस्कान है, जो अत्यंत मनोहर है, माथे पर मोर पंख का मुकुट धारण करता है, मालती के पुष्प समूहों से जिसका श्रृंगार किया गया है, जो चंदन, अगुरु, कस्तूरी और केसर के अंगराग के चर्चित हैं, अमूल्य रत्नों के सार तत्व से निर्मित आभूषणों से विभूषित हैं, बहुमूल्य रत्नों के बने हुए किरीट मुकुट जिसके मस्तक को उद्भासित कर रहे हैं, जिसका मुख चंद्र शरत काल के प्रफुल्ल कमलों की शोभा को चुरा लेता है, जो पके बिंब फल के समान लाल होंठों से सुशोभित है, परिपक्व अनार के बीज की भांति चमकीली दंत पंक्ति जिसके मुख की सुंदरता को और भी बढ़ाती है, जो रास रस के लिए उत्सुक हो केली कदम्ब के नीचे खड़ा है, गोपियों के मुखों की ओर देखता है तथा श्री राधा के वक्ष स्थल पर विराजित है। आपके उसी केली रसोत्सुक रूप को देखने की हम सबकी इच्छा है। ऐसा कहकर विश्व विधाता ब्रह्मा उन्हें बारंबार प्रणाम करने लगे। धर्म और शंकर ने भी इसी स्रोत से उनका स्तवन किया, अर्थात उनकी स्तुति की, तथा नेत्रों में आंसू भरकर बार बार वंदना की। हे मुने, उन त्रिदेवेश्वरों ने खड़े खड़े पुनः स्तवन किया। वे सब के सब वहाँ भगवान श्री कृष्ण के तेज से व्याप्त हो रहे थे। धर्म, शिव और ब्रह्मा जी के द्वारा किए गए इस स्तवराज को जो प्रतिदिन श्री हरि के पूजा काल में भक्ति पूर्वक पढ़ता है, वह उनकी अत्यंत दुर्लभ और दृढ़ भक्ति प्राप्त कर लेता है। देवता, असुर और मुनिंद्रों को श्री हरि का दास्य दुर्लभ है, परंतु इस स्त्रोत का पाठ करने वाला या श्रवण करने वाला उसे पा लेता है। साथ ही अगेमा आदि सिद्धियों तथा सालोक्य आदि चार प्रकार की मुक्तियों को भी प्राप्त कर लेता है। इस लोक में भी वह भगवान विष्णु के समान ही विख्यात एवं पूजित होता है। इसमें संशय नहीं है। वह संपूर्ण सौभाग्य और आरोग्य लाभ करता है। उसके यश से सारा जगत पूर्ण हो जाता है। वह इस लोक में पुत्र, विद्या, कविता, स्थिर लक्ष्मी, साध्वी सुशीला, पतिव्रता पत्नी, सुस्थिर संतान तथा चिरकाल स्थायिनी कीर्ति प्राप्त कर लेता है और अंत में उसे श्री कृष्ण के निकट स्थान प्राप्त होता है। राधे कृष्णा, आज का अध्याय यही समाप्त होता है। इसके अगले अध्याय में आप जानेंगे कि किस प्रकार भगवान ने अपने इस रूप से सभी देवताओं को दर्शन दिए, जिस रूप की प्राप्ति के लिए, जिस रूप की इच्छा के लिए सभी देवताओं ने मिलकर उनकी स्तुति की थी। आइए आप सुनते हैं श्री कृष्ण चालीसा।
बंशी शोभित कर मधुर, नील जलद तन श्याम। अरुण अधर जनु बिंब फल, नयन कमल अभिराम। पूर्ण इंद्र अरविंद मुख, पीताम्बर शुभ साज। जय मन मोहन मदन छवि, कृष्ण चंद्र महाराज। जय यदुनंदन जय जगवंदन, जय वसुदेव देव की नंदन। जय यशुदासुत नंद दुलारे, जय प्रभु भक्तन के दृग तारे। जय नट नागर नाग नथैया, कृष्ण कन्हैया धेनु चरैया। पुनि नख पर प्रभु गिरिवर धारो, आओ दीनन कष्ट निवारो। वंशी मधुर अधर धरि टेरो, होवे पूर्ण विनय यह मेरो। आओ हरि।
पुनि माखन चाखो, आज लाज भारत की राखो। गोल कपोल चिबुक अरुणारे, मृदु मुस्कान मोहिनी डारे। राजित राजीव नयन विशाला, मोर मुकुट वैजंती माला। कुंडल श्रवण पीठ पट आछे, कटि किंकिणी काछनी काछे। नील जलज सुंदर तनु सोहे, छवि लखी सुर नर मुनि मन मोहे। मस्तक तिलक अलख घुंघराले, आओ कृष्ण बांसुरी वाले। करि पय पान पूत नहीं तार्यो, अका बका कागा सुर मार्यो। मधुवन जलत अगिन जब ज्वाला, भय शीतल लख तहि नंद लाला। सुरपति जब ब्रज चढ़यो रिसाई, मूसर धार वारी वर्षाई। लगत लगत व्रज चहन बहायो, गोवर्धन नख धारे बचायो। लखिय सुदामन ब्रह्म अधिकाई, मुख मह चौदस भुवन दिखाई। दुष्ट कंस अति उधम मचायो, कोटि कमल जब फूल मंगायो। नाथी काली यही तब तुम लीन्हे, चरण चिन्ह दे निर्भय किन्हे। करि गोपिन संग रास विलासा, सबकी पूरण करि अभिलाषा। केतिक महासुर संहार्यो, कंस ही केस पकड़ी दे मार्यो। मात पिता की बंदी छुड़ाई, उग्रसेन कहाँ राज दिलाई। मही से मृतक छहु सुत लायो, मातु देव की शोक मिटायो। भौमासुर मुर दैत्य सहारे, लाए षट दश सहस कुमारे। दैवी मही तृण चीर सहारा, जरा सिंधु राक्षस कहाँ मारा। असुर बकासुर आदिक मार्यो, भक्तन के तब कष्ट निवार्यो। दीन सुदामा के दुख टार्यो, तंदुल तीन मूठ मुख डार्यो। प्रेम के साग विदुर धर मांगे, दुर्योधन के मेवा त्यागे। लखी प्रेम की महिमा भारी, ऐसे श्याम दीन हितकारी।
भारत के पारत रथ हाँके, लिए चक्र कर नहीं बलता के। निज गीता के ज्ञान सुनाए, भक्तन हृदय सुधा वर्षाए। मीरा थी ऐसी मत वाली, विष पी गई बजा कर ताली। राना भेजा सांप पिटारे, शालिग्राम बने बनवारी। निजी माया तुम विधि ही दिखाओ, उरते संशय सकल मिटाओ। तब शत निंदा करी तत्काला, जीवन मुक्त भयो शिशुपाला। जब ही द्रौपदी टेर लगाए, दीनानाथ लाज अब जाए। तुरही वसन बने नंद लाला, बढ़े चेर भई अरि मुँह काला। असनाथ के नाथ कन्हैया, डुबत भंवर बचावत नैया। सुंदर दास आस उर धारे, दया दृष्टि कीजे बनवारी। नाथ सकल मम कुमति निवारो, क्षमहु बेगी अपराध हमारे। खोलो पट अब दर्शन दीजे, बोलो कृष्ण कन्हैया की जय। बोलो कृष्ण कन्हैया की जय, बोलो कृष्ण कन्हैया की जय।
यह चालीसा कृष्ण का पाठ करे उर्धारी, अष्ट सिद्धि नवनिधि फल लही पदारथ चारी। बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय, राधा रानी की जय, सर्व देवी देवताओं की जय। उम्मीद करती हूँ आज की यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और comment भी कीजिएगा। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। आपका मंगल हो।